नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। असम में भारतीय जनता पार्टी की हुई है बड़ी जीत, जिसको लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi भी बोले हैं इस जीत के लिए, विश्वास के लिए जनता का आभार। जी हां, असम के कछार हिल्स परिषद चुनाव में जो है वो भारतीय जनता पार्टी ने जो है वो बड़ी जीत हासिल की है। दरअसल आपके लिए बता दें कि दिमा हसाओ जिले के 30 सदस्यीय शासी निकाय चुनाव पर जो है वो 28 सीटों में से 25 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने ये बड़ी जीत जो है वो हासिल की है। असम के उत्तर कछार पर्वतीय यानी कि जो परिषद है NCHAC में भारतीय जनता पार्टी की ने फिर एक बार जो है वो सत्ता बरकरार रखी है और यही बड़ी जीत जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने दिमा हसाओ जिले के 30 सदस्यीय शासी निकाय में 25 सीट पर यह जीत हासिल की है और ये चुनाव जो है वो 28 सीटों पर हुए थे। अधिकारियों ने इस पूरी जानकारी, पूरे मामले की जानकारी भी दी है और उन्होंने ये भी बताया है कि मतों की गिनती जो है वो कल सुबह 8 बजे शुरू हुई और देर रात तक जो है वो समाप्त हुई। मतपत्रों के द्वारा जो है ये चुनाव हुआ था, यानी कि अगर हम साधारण भाषा में कहें तो बैलेट पेपर के द्वारा जो है ये चुनाव कराया गया था, पेपर के द्वारा चुनाव कराया गया था। और इसी के साथ अधिकारियों ने ये भी बताया है कि भारतीय जनता पार्टी ने 25 सीटों पर जीत हासिल की है और इसी के साथ देखिए 25 में से छह, छह सीटों पर तो भारतीय जनता पार्टी ने जो है वो निर्विरोध जीत हासिल की है। NCHAC के निर्वर्तन मुख्य अधिकारी सदस्य देवोलाल मरलोसा ने जो है वो देहांगी निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल की है। और इसी के साथ ये भी खबर सामने आई है कि 3 सीट पर निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीत हासिल की है। यानी कि अगर 30 सीटों पर ये चुनाव हुए थे, जिसमें से देखिए 25 पर BJP और 3 जो है वो निर्दलीय। NCHAC में 30 सदस्य हैं, जिसमें से 28 निर्वाचित और 2 मनोनीत होते हैं। अधिकारियों ने जो है उस बात की जानकारी भी दी है कि 13वीं NCHAC के लिए मतदान 8 जनवरी को हुआ था और 85% जो है वो मतदान दर्ज किया गया था। यानी कि ये भी एक रिकॉर्ड है। जिस तरीके से जनता ने जो है वो इस चुनाव में काफी ज्यादा दिलचस्पी दिखाई और जिस तरीके से प्रतिशत की बात करें तो 85% से ज्यादा जो है वहां पर लोगों ने मतदान किया था और ये रिकॉर्ड भी दर्ज किया गया था। मतदान दीमा हसाओ जिले के 22 निर्वाचन क्षेत्रों में से 231 मतदान केंद्रों पर जो है वो मतदान शांतिपूर्ण तरीके से हुआ था, जिसको लेकर आज BJP ये भी कहती है कि ये शांति इसीलिए है क्योंकि आज असम में जो है वो सरकार है BJP की और मुख्यमंत्री हैं himanta biswa sarma। और देखिए, इस जीत को लेकर जो है वो असम के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma ने जो है वो भी जनता के लिए धन्यवाद दिया और उन्होंने लिखा है कि हसाओ उत्तरी कछार हिल्स स्वायत्त परिषद के चुनावों में लोगों द्वारा भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए और जो प्रचंड जनादेश दिया गया है उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi के विकासात्मक एजेंडे के लिए और उनके अपार विश्वास का पुण्य प्रमाण है ये, और इसीलिए BJP ने यहाँ असम में ये एक बड़ी जीत जो है वो हासिल की है। ये जीत एक और बड़ा कारण है और ये अलग से ये भी बात है कि इस खूबसूरती के क्षेत्र में लगभग 35% जो लोग हैं वो ईसाई समुदाय से हैं। उनका आशीर्वाद और उन सबका विकास जिस तरीके से केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा हुआ गया है, ये जीत उन तमाम चीजों को दर्शाती है। प्रत्येक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और उनकी कड़ी मेहनत के लिए मेरा धन्यवाद। देखिए, धन्यवाद और आभार की जो बात है ये तो कही गई है, तमाम बातें जो हैं वो मुख्यमंत्री ने कही है और इसी पोस्ट को जो है वो रिपोस्ट करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी जो है वो कार्यकर्ताओं से लेकर तमाम लोगों के लिए जो है वो उन्होंने धन्यवाद कहा है। और प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ये भी कहा है कि जिस तरीके से हसाओ के लोगों ने हमारी पार्टी के ऊपर जो है वो विश्वास जताया है, हमारी पार्टी यानी कि BJP जो है वो हमेशा लोगों की आकांक्षाओं के लिए काम करेगी, उनकी आकांक्षाओं को पूरा करेगी और मैं अपनी पार्टी और उनके जो पार्टी के जो कार्यकर्ता है उसकी कड़ी मेहनत के लिए उन्हें धन्यवाद और उनका आभार करता हूं। देखिए, प्रधानमंत्री Narendra Modi चाहे छोटे चुनाव हों चाहे फिर वो बड़े चुनाव हों, किसी राज्य की जनता BJP के लिए चुने या ना चुने, पर प्रधानमंत्री Narendra Modi हमेशा ही जनता का आभार करते हैं। और आज जिस तरीके से असम में ये भारतीय जनता पार्टी की बड़ी जीत हुई है उस पर भी प्रधानमंत्री Narendra Modi ने आभार जो है वो जनता का जताया है। अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट जैसे इलाकों की तो वहां पर भी जो है वो अब भारतीय जनता पार्टी की लोकप्रियता बढ़ती हुई नजर आ रही है, जिसमें से एक एग्जाम्पल त्रिपुरा भी है। पिछले ही महीने यानी कि हमने देखा 2023 में ही देखा किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की जो है वो त्रिपुरा में प्रचंड जीत हुई थी और वहां BJP जो है वो चुनकर आई थी। कई ऐसे राज्य हैं जहां पर आज प्रधानमंत्री Narendra Modi की वजह से जो है और जिस तरीके से विकास की नीतियां जो प्रधानमंत्री Narendra Modi और उनकी सरकार के द्वारा लाई जा रही हैं, और उसी का कारण है कि आज चुनाव छोटे हों या बड़े हों, जहां पहले BJP का वर्चस्व नहीं था वहां BJP का वर्चस्व बढ़ रहा है। और असम जैसे राज्यों में जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बने हुए ज्यादा साल नहीं हुए हैं, बावजूद इसके लगातार जो है जनता है वो लगातार जनादेश भारतीय जनता पार्टी के पाले में दे रही है, विश्वास जो है वो जताया जा रहा है।
अगर छोटे चुनावों को हम लोकसभा से जोड़कर देखें तो देखिए जनता वही है और अलग अलग क्षेत्रों से अगर हम बात करें, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, ये दर्शा रहा है कि ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा संदेश और खुशखबरी की लहर इसीलिए भी है क्योंकि देखिए आने वाले दो से तीन महीने में देश में लोकसभा के चुनाव हैं, जहां पर विधानसभा से लेकर हर चुनाव का महत्व जो है वो अलग ही देखा जाता है। खैर, लोकसभा के चुनाव जो है वो एक ऐसे चुनाव है जिस पर जनता प्रधानमंत्री Narendra Modi के काम, उनकी नीतियों को देखकर ही जनता जो है वो वोट देने वाली है। पर वहीं दूसरी तरफ देखिए, एक तरफ अगर छोटे चुनाव और पिछले ही दिनों हुए विधानसभा के चुनाव में जिस तरीके से BJP ने तीन बड़े राज्यों में जीत हासिल की, जिसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ शामिल है। अगर इस तरीके से जीत हो रही है तो ये कहीं ना कहीं एक तरफ BJP के लिए बड़ी खुशखबरी है, तो वहीं दूसरी तरफ इंडी अलायंस के लिए ये बड़ा झटका है, क्योंकि असम जो है वो पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ है और पश्चिम बंगाल में भी हमने 2021 में देखा था कि किस तरीके से विधानसभा में जो है वहां लोकसभा की भी बात करें तो उसमें भी BJP की सीटें जो हैं वो पहले से बड़ी हैं। 2019 में जो है वो 2014 से ज्यादा सीटें आई थी और वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें विधानसभा की तो 77 सीटें उस समय पर भी BJP की आई थी। जिस पश्चिम बंगाल में BJP को पूछा नहीं जाता था वह प्रधानमंत्री Modi की नीतियों की वजह से BJP का ग्राफ बढ़ रहा है। यानी कि एक तरफ BJP के लिए बड़ी खुशखबरी तो वहीं दूसरी तरफ इंडी अलायंस के लिए बड़ा झटका, जो ये कह रहा है कि इस बार तो लोकसभा में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को हम उखाड़ फेंकेंगे, क्योंकि इस बार देश के मुद्दे कुछ ऐसे हैं जिनको लेकर आज देश की जनता जो है वो देश की Modi सरकार पर भरोसा नहीं करती है, क्योंकि ये तो सूट बूट वाली सरकार है। पर वहीं अगर हम जमीनी क्षेत्र की बात करें या फिर हम ग्रामीण एरियाज की बात करें या फिर हम कई ऐसे राज्य हैं, कई ऐसे क्षेत्र हैं, वहां पर अगर जाके देखें तो प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा लाई गई कई योजनाएं हैं जिनका असर जो है वो हमने विधानसभा से लेकर कई और चुनावों में देखा है। तो अब देखना अहम रहेगा कि जहां एक के बाद एक छोटे चुनावों में भारतीय जनता पार्टी की जीत, देखिए आज जो है ये बड़ी जीत जो है वो असम में हुई है। पंचायत के चुनाव पश्चिम बंगाल में हुए थे तो वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी का काफी ग्राफ बढ़ता हुआ दिखाई दिया था। जिस तरीके से BJP ने वहां पर भी पंचायत चुनावों में काफी अच्छा रिस्पॉन्स जो है वो BJP के प्रति देखने के लिए मिला था। तो अब देखना अहम रहेगा कि जिस तरीके से आज भारतीय जनता पार्टी की असम में जीत हुई है तो 2024 किस तरीके के रिजल्ट जो है वो BJP के लिए लेकर आएगा, जो BJP आज ये कहती है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi पुनः तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। पर जनता का विश्वास देखना अहम रहेगा कि इस बार ये जो जनता है वो किसके ऊपर भरोसा दिखाने वाली है, क्या वो गठबंधन रहेगा या देश की Modi सरकार। पर अगर हम ग्राफ देखें, जिस तरीके से प्रधानमंत्री की लोकप्रियता बढ़ रही है, उससे कहा जा सकता है कि इस बार भी प्रधानमंत्री पुनः जो है वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर वापसी कर सकते हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।